हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे lintel beam में कौन सा सरिया हमें यूज करना चाहिए, सरिये की थिकनेस क्या होगी, अगर हमको उसमें Ring यूज़ करना चाहिए कि नहीं, अगर हमको Ring यूज़ करना है तो Ring का जो डायामीटर है वो क्या होना चाहिए और उसमें कौन सा concrete यूज करना है, जो हमारा lintel beam है उसको कितनी मोटाई तक यानी lintel beam की थिकनेस क्या होनी चाहिए। आज के इस वीडियो में हम इस, इसी टॉपिक पर बात करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो से रिगार्डिंग एक कमेंट आया था कि सर ये बताइए कि हम lintel beam कास्ट तो कर रहे हैं पर हमें उसके रेनफोर्समेंट के बारे में अच्छी डिटेल्स नहीं है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अगर मेरे चैनल पर नए हैं, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस इन फ्यूचर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम आपको lintel beam के बारे में कुछ बता देते हैं। वैसे lintel beam के बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, उसका जो है लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूं, आप उसको ज़रूर जाकर देख लीजिएगा। वहां पर आपको lintel beam से रिलेटेड सारे पॉइंट्स बहुत आसानी से मैंने वहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा। मैं बहुत आसानी से मैंने वहाँ पर सारी टॉपिक को समझा रखा है, तो आप एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। पर इस वीडियो में उसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देता हूँ। जैसा कि lintel beam generally door window के फ्रेम के ऊपर कास्ट किया जाता है ताकि डोर विंडो के ऊपर जो भी हम ब्रिक वर्क करेंगे उस ब्रिक वर्क का लोड हमारे डोर विंडो पे ना आए, क्योंकि जब डोर विंडो का सेटलमेंट होगा या थोड़ा सा उसमें झुकाव आएगा तो हमारा पूरा ब्रिक वर्क क्रैक कर जाता है, प्लास्टर में मेजर क्रैक्स देखने को मिलते हैं। इसको अवॉइड करने के लिए और उस ऊपर से आने वाली ब्रिक वर्क के लोड को फ्रेम तक न आने से रोकने के लिए हम जनरली lintel beam को कास्ट करते हैं। अब lintel beam की हम सबसे पहले बात कर लें कि lintel beam में हमें कौन सा सरिया यूज़ करना चाहिए। तो lintel beam में हमें मिनिमम 10 एमएम का सरिया यूज़ करना चाहिए। मिनिमम मैं शब्द यूज़ कर रहा हूँ, आप इससे नीचे नहीं जाएंगे, आप कम से कम 10 एमएम का सरिया जो है lintel beam में यूज करेंगे। अब ये सवाल आता है कि कितने सरिया यूज़ करना चाहिए, तो lintel beam में हमें कम से कम चार सरिया यूज़ करना चाहिए। lintel beam जब भी हम प्रोवाइड करेंगे तो प्रॉपर भी उसका हम जो है सरिये सरिया लेते हैं, चार सरिया, और सरिये को बांधते हैं, उसके बाद ही हम lintel beam की कास्टिंग करते हैं। अब बात यह होगी, होगी कि lintel beam में हमें कितने एमएम डायमीटर का हमें Ring यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों हाँ, Ring आपको lintel beam में यूज़ करना चाहिए और Ring जो है मिनिमम 8 एमएम डाया की होनी चाहिए। 8 एमएम कम डाया से आप Ring न बनवाएं।
तीन बाय तीन, तीन इंच बाय तीन इंच की Ring मार्केट में आती है। आप आठ एम एम डाया की Ring ले लेंगे और उसी Ring से जो है आप सरिये को अच्छी तरीके से बांधेंगे। एक Ring से दूसरे Ring का जो डिस्टेंस देंगे आप, एक स्टीरअप से दूसरे स्टीरअप का जो आप डिस्टेंस देंगे वो पच-, पाँच से छः इंच होना चाहिए, उससे ज़्यादा हम नहीं देंगे। दोस्तों बात हो गई रेनफोर्समेंट के बारे में कि आपको दस एम एम का सरिया चार यूज़ करना है। बात ये हो गई कि हमें Ring यूज़ करना चाहिए तो हमें उसमें आठ एम एम कम डाया का Ring नहीं यूज़ करना चाहिए। Ring की स्पेसिंग की बात हो गई कि हमको कम से कम पाँच से छः इंच, अ, देना चाहिए एक Ring से दूसरे Ring के बीच का डिस्टेंस। अब दोस्तों ये बात कर लेंगे कि हमें थिकनेस क्या रखना है। हमें जब lintel beam की कास्टिंग करनी है तो हमको कम से कम चार इंच का उसका थिकनेस रखना है, क्योंकि अगर आप Ring यूज़ कर रहे हैं तो आप तीन इंच बाई तीन इंच का तो आपका Ring होगा, तो उस Ring को भी concrete से अच्छे से कवर अप हो जाए, इसलिए कम से कम आपको मिनिमम आपको चार इंच थिकनेस देना ही देना है, उससे कम का आप थिकनेस नहीं देंगे। अब दोस्तों बात करेंगे इसकी concrete के बारे में। तो concrete दोस्तों हमको एम ट्वेंटी का यूज़ करना चाहिए। अब क्वेश्चन ये आता है कि एम ट्वेंटी क्या हो, क्या होता है। तो एम ट्वेंटी का मतलब ये एक मिक्स रेशियो है, मिक्स ग्रेड है। इसका मतलब ये होता है कि एक डेढ़ तीन, one, one and half and three का रेशियो। वन का मतलब सीमेंट होता है, वन एंड हाफ का मतलब सैंड और थ्री का मतलब एग्रीगेट। मतलब एम ट्वेंटी हम बनाएंगे तो उसमें एक बैग सैंड लें, सीमेंट लेंगे, वन एंड हाफ बैग हम सैंड का लेंगे, थ्री बैग एग्रीगेट का लेंगे, उसको प्रॉपर से मिक्स करके पानी के साथ हम concrete बनाएंगे और उससे हम lintel beam की कास्टिंग करेंगे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिए, वीडियो नॉलेजेबल लगा हो, आपको वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें। और दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड ऐसे ही फ्यूचर में इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं, डाउट्स के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जो भी डाउट्स होते हैं उनको सॉल्व करना चाहते हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। Thank you.